दुस्तों दुनिया के सबसे बड़े डारेक्टर्स में से एक क्रिस्टोफर नोलन ने फिल्म ओपेन हाइमर से तहलका मचा दिया है ओपेन हाइमर ने भारती सिनेमा घरों के रोनक को फिर से लोटा दिया है लेकिन ओपेन हाइमर देखने के बाद कई लोगों ने एक सिन पर धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुचाने का आरोप लगाया है अब आईए जानते हैं ओपेन हाइमर पर क्यों मचा है बवाल तरसल यह फिल्म परमाणुबं बनाने वाले वैज्ञानी जेर रॉबर्ट ओपेन हाइमर के जिन्दगी पर बेजड है जेर रॉबर्ट ओपेन हाइमर भगवत गीता पढ़ा करते थे लेकिन फिल्म में ओपन हाइमर को इंटिमेट सीन के दौरान भगवत गीता पढ़ते हुई दिखाया गया है जिस पर अब बवाल मच गया है तो दोस्तों ऐसे ही अपडेट के लिए जुड़े रही है डेली साम 6 बजे करेंट एफेर्स के लिए only on bankersadda 24 7 thank you